इस intro opener को क्रिएट करने के लिए मैं सबसे पहले एक नया प्रोजेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ और इस प्रोजेक्ट को मैं रीनेम कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ स्टाइलिश ओपनर और यहाँ पे सबसे पहले मैं एक हेक्सागोनल शेप इस तरह से इंपोर्ट कर लेता हूँ, ऐड कर लेता हूँ। इस हेक्सागोनल शेप को मैं एज ए रेफरेंस यहाँ पे यूज़ करूँगा। बेसिकली मुझे यहाँ पे 6 ट्रायंगल्स चाहिए, तो अभी मैं यहाँ पे ट्रायंगल ड्रॉ करूँगा। ये देख सकते हैं आप, सेंटर पॉइंट से इस तरह से मैं ड्रॉ कर लूँगा मेरा फर्स्ट ट्रायंगल। काफ़ी सिंपल सा एनिमेशन है, लेकिन अगर आप इसको सही से एनिमेट करते हो तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट निकल के आता है। तो ये मेरा फर्स्ट ट्रायंगल जो है वो क्रिएट हो चुका है यहाँ पे, और इसका मैं एक डुप्लीकेट लेयर यहाँ पे क्रिएट कर लूँगा और सिंपली इसको मैं 60 डिग्री रोटेट करूँगा। ओके, और इसका कलर मैं चेंज कर लूँगा ताकि बाद में मैं इसको आइडेंटिफाई कर पाऊँ। और फिर से मैं इसको डुप्लीकेट करूँगा और फिर मैं इसको 60 डिग्री रोटेट करूँगा। देखिए पहले 60 डिग्री था, अभी जो नेक्स्ट एंगल होगा वो होगा 120 डिग्री। और इसी तरह से वन बाय वन मैं सारे ट्रायंगल्स यहाँ पे ऐड करूँगा और सबके लिए मैं अलग अलग कलर्स यहाँ पे कर लूँगा और सब ट्रायंगल को मैं अलग अलग कलर यहाँ पे दूंगा ताकि मैं उसको बाद में आइडेंटिफाई कर पाऊँ। ओके, मैं अभी के लिए वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। हमने अपने 6 ट्रायंगल्स जो है वो यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। और अभी मैं जो यहाँ पे जो बेस लेयर है, जो फर्स्ट हेक्सागोनल शेप यहाँ पे हम लोगों ने ऐड किया था, उसको डिलीट कर देंगे। अभी नेक्स्ट स्टेज में हमें यहाँ पे अपने जो फोटोज़ हैं या फिर इमेजेस है उसको इंपोर्ट करना है। तो मैं अपने यहाँ पे सबसे पहला इमेज यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। ये सारे इमेजेस मैंने रॉयल्टी फ्री साइट से डाउनलोड किया हुआ है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो। ओके, और इस फोटो को, इस इमेज को मैं रिसाइज कर लूँगा और फर्स्ट जो ट्रायंगल है, जो ग्रीन ट्रायंगल है, उसके साथ मैं इस तरह से प्लेस कर लूँगा। परफेक्ट, अच्छी तरह से अलाइन कर लेते हैं। और अभी इस लेयर को मैं जो ग्रीन ट्रायंगल है उसके नीचे लाऊंगा और इस इमेज और जो ग्रीन ट्रायंगल है उसको मैं सिलेक्ट करके ग्रुप में कन्वर्ट कर लूँगा। ओके, ये देखिए मेरा नया एक ग्रुप लेयर क्रिएट हो चुका है यहाँ पे। अभी आप ग्रुप में जाके एडिट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मेरा सब्जेक्ट सही से नहीं आ रहा है, तो इसीलिए मैं इमेज को थोड़ा सा अंदर की तरफ इस तरह से ड्रैग कर लूँगा। ये देखिए, ओके, ये मेरा फर्स्ट ट्रायंगल क्रिएट हो चुका है और इसी प्रोसेस को मैं हर एक ट्रायंगल के लिए यहाँ पे रिपीट करूँगा। अभी मैं दूसरा इमेज यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ और इसको भी मैं रिसाइज करके सेकंड जो ब्लू ट्रायंगल है उसके ऊपर इस तरह से प्लेस कर लेता हूँ। उसको रोटेट करके अच्छी तरह से मैं प्लेस कर लूँगा ताकि जो सब्जेक्ट हो वो सही से दिखाई दे। ओके, परफेक्ट। ओके, और अभी इस लेयर को मैं ड्रैग करूँगा और ब्लू जो ट्रायंगल है उसके नीचे रखूँगा। सेम प्रोसेस है। अभी मैं इन दोनों लेयर को सिलेक्ट करूँगा और इसको एक ग्रुप लेयर में कन्वर्ट कर लूँगा। तो इसी तरह से वन बाय वन मैं सारे इमेजेस को हर एक ट्रायंगल के लिए इस तरह से ऐड कर लूँगा। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, आप म्यूजिक को थोड़ा सा एंजॉय करें तब तक। और अच्छी तरह से अपने जो इमेजेस हैं उसको बाद में आप ग्रुप में एडिट में जाके अच्छी तरह से प्लेस कर लें ताकि सब्जेक्ट जो है वो सही से दिखाई दे। ये देखिए सारे इमेजेस मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है और मेरा जो हेक्सागन है वो फोटोज़ के साथ रेडी है। अभी नेक्स्ट स्टेज में मैं हर एक ट्रायंगल में जो इमेजेस हैं उसको एनिमेट करूँगा। तो इसके लिए सबसे पहला ग्रुप जो लेयर है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। एडिट में जाएंगे यहाँ पे, ओके, और थोड़ा सा आगे जाके टाइमलाइन में मैं यहाँ पे पोजीशन प्रॉपर्टीज़ में जाके एक की फ्रेम क्रिएट करूँगा। इसी तरह से टाइमलाइन के पहले भी मैं एक की फ्रेम क्रिएट कर लूँगा और सिंपली जो इमेज है उसको बाहर की तरफ इस तरह से ड्रैग करूँगा। ओके, और ये जो दो की फ्रेम है उसके बीच में मैं प्लेयर को लाके इस तरह से इजी एज कर लूँगा। ये करना काफ़ी ज़रूरी है। ये देखिए आपका जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा स्मूथ बन जाता है। ये देखिए, ओके, ये जो पहला एनिमेशन है वो क्रिएट हो चुका है यहाँ पे। अभी उसी तरह से हर एक ट्रायंगल में जो इमेजेस है उसको हम लोगों को सिक्वेंशियली एडिट करना है। जो फर्स्ट एनिमेशन जहाँ पे ख़त्म होगा वहाँ से हम लोग अपना दूसरा एंड तीसरा जो ट्रायंगल है उसका एनिमेशन शुरू करेंगे। इसीलिए प्लेयर को वहाँ पे लेके जाके आप जो लेयर है उसको इस तरह से ड्रैग कर लें। और अभी जाके जो सेकंड ट्रायंगल है उसको मैं एडिट करूँगा। ये देखिए सेकंड ट्रायंगल को टाइमलाइन में थोड़ा सा आगे जाके यहाँ पे एक पोजीशन प्रॉपर्टी का एक की फ्रेम क्रिएट कर लूँगा और सामने की तरफ भी मैं एक की फ्रेम क्रिएट कर लूँगा। ओके, और उसको मैं थोड़ा सा नीचे की डायरेक्शन से इस तरह से ड्रैग करूँगा। परफेक्ट। और यहाँ पे हम लोगों को करना क्या है, इजी एज करना है इस तरह से ताकि एनिमेशन स्मूथ हो। और यहाँ पे जो की फ्रेम है उसका रेफरेंस लेके हम लोगों को जो दूसरा ट्रायंगल है उसका एनिमेशन करना है ताकि दोनों लेयर का जो एनिमेशन हो वो कम्प्लीटली सिंक हो आपस में। तो इसीलिए वहाँ पे की फ्रेम में मैं अपने प्लेयर को रख के जो थर्ड ट्रायंगल है उसका जो इमेज है उसमें की फ्रेम ऐड करूँगा। इससे क्या होगा, आपका दोनों ट्रायंगल का जो इमेजेस होगा उसका एनिमेशन कम्प्लीटली सिंक होगा और अच्छा दिखेगा। देखिए ये ऑपोजिट डायरेक्शन से मैं इस तरह से ड्रैग कर लूँगा।
हम लोग का तीनों जो ट्रायंगल है उसका एनिमेशन हो चुका है, उसको मैं थोड़ा सा अलाइन कर लेता हूँ अभी। तो ये सारे अपने पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर डिपेंड करता है। आप ज़्यादा फास्ट करना चाहते हो तो आप एनिमेशंस को थोड़ा सा आगे रख सकते हो, और अगर आप सिक्वेंशियली एक के बाद एक एनिमेशन को लाना चाहते हो तो इसके अकॉर्डिंगली आप जो ग्रुप के लेयर्स हैं उसको प्लेस कर सकते हो। सेकेंड एंड थर्ड जो ट्रायंगल है उसके एनिमेशंस के बाद हमें बाकी जो ऊपर के एक ट्रायंगल और नीचे का एक जो ट्रायंगल है उसको एनिमेट करना है। तो उसी तरह से मैं ये दो एनिमेशन कहाँ ख़त्म होता है वहाँ पे प्ले हेड को लेके जाऊँगा और उसके अकॉर्डिंगली मैं बाकी दोनों लेयर्स को पीछे की तरफ थोड़ा सा ड्रैग कर लूँगा। ये देखिए, ओके। और सिंपली इन दोनों लेयर्स का जो इमेज है उसको भी हम लोग अभी एडिट कर लेंगे इन सिंक। जैसे मैंने पहले दो ट्रायंगल को एनिमेट किया था उसी तरह से इन दोनों ट्रायंगल का जो इमेज है उसको भी मैं एडिट कर लूँगा। ओके, मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि जल्दी से जल्दी मैं इसको ख़त्म कर लूँ। ओके, और आपका टाइम वेस्ट नहीं हो। सारे जो ग्रुप के लेयर्स हैं उसको मैं अलाइन कर लेता हूँ पीछे की तरफ। ओके, फटाफट। तो इस तरह का एनिमेशन अभी तक क्रिएट हो चुका है। परफेक्ट। अभी हमें जो ये फर्स्ट ट्रायंगल है उसको एनिमेट करना है ताकि जो लोगो है उसको ये रिवील करे, और इसके लिए मैं जो फर्स्ट ट्रायंगल है उसको एनिमेट करूंगा इस तरह से। ये देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक की फ्रेम क्रिएट कर लेता हूँ और थोड़ा सा आगे जाके मैं यहाँ पे एक दूसरा की फ्रेम यहाँ पे क्रिएट करूँगा और यहाँ पे मैं इस इमेज को इस तरह से ड्रैग कर लूँगा। ये देखिए, और इस एनिमेशन को मैं इजी ईज कर लूँगा। ओके, तो अभी आप देखिए तो इस तरह का एनिमेशन अभी तक क्रिएट हो चुका है। और अभी हमें यहाँ पे अपना लोगो ऐड करना है ताकि रिवील इफेक्ट क्रिएट हो। तो यहाँ पे इसीलिए मैं अपने लोगो को यहाँ पे ऐड कर लूँगा और इसका साइज मैं छोटा कर लूँगा और इसको मैं जो फर्स्ट ट्रायंगल है उसके बीच में इस तरह से प्लेस कर लूँगा और अच्छी तरह से इसका साइज जो है वो आप एडजस्ट कर लें। ओके, तो इस लेयर को मैं सब ग्रुप जो लेयर्स हैं उसके नीचे लेके चला जाऊँगा और इसको मैं थोड़ा सा आगे तक इस लेयर को ड्रैग कर लूँगा। देखिए अभी तक इतना हम लोगों ने क्रिएट कर लिया है। अभी जो बैकग्राउंड का एनिमेशन है उसको क्रिएट करने के लिए इन सारे लेयर्स को मुझे और एक ग्रुप में कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए सारे लेयर्स को मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लूँगा और उसको मैं एक सिंपली एक ग्रुप में कन्वर्ट कर दूंगा। हो गया। और इसका एक मैं डुप्लीकेट लेयर यहाँ पर क्रिएट कर लूँगा। परफेक्ट। अभी ग्रुप लेयर 1 में जाके मैं यहाँ पे जो लास्ट वाला एनिमेशन है उसको हटा दूंगा यहाँ से।
अभी जो फर्स्ट ग्रुप है उसका हमें साइज इंक्रीज करना होगा, स्केल हम लोग बड़ा कर लेंगे उसका। तो इफेक्ट्स में जाएं और यहाँ पे आप एक्सपोजर एंड गामा को इस तरह से ऐड कर लें और इसके जो प्रॉपर्टीज़ हैं स्क्रीन पे जैसे आपको दिखाई दे रहा है उस तरह से आप उसको चेंज कर लें। फिर से आप ऐड इफेक्ट्स में जाएं और यहाँ पे सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस का एक इफेक्ट इस तरह से ऐड करें और जो पीछे का लेयर है उसका सैचुरेशन आप रिड्यूस कर दें। ओके, ऑपोसिटी को भी थोड़ा सा आप रिड्यूस कर सकते हैं ताकि जो सामने वाला एनिमेशन हो वो ज़्यादा अच्छी दिखाई दे। ओके, इस प्रॉपर्टी को आप एडजस्ट कर लें और आपके लाइकिंग के हिसाब से आप एडजस्ट करके देखें। ओके, और लगभग हमारा जो एनिमेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। जो हम लोग intro animation यहाँ पे क्रिएट करना चाहते थे वो क्रिएट हो चुका है। इसको एक बार प्ले करके हम लोग देख लेंगे अभी। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी और इस वीडियो से आपको सीख पाए होंगे। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर मेरे चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही और मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Bye bye.